Hi friends, welcome to MKV special tech education. तो my dear friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनएचपीसी लिमिटेड में जो वैकेंसी निकल कर आई हुई है, यहाँ पर बात करेंगे कि किन किन पोस्ट के लिए वैकेंसी निकल कर आई हुई है, क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया है, कितनी पोस्ट हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अगर आप अभी भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए हम चलते हैं नोटिफिकेशन पर। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, NHPC लिमिटेड यानी भारत सरकार के उद्यम में वैकेंसी निकल कर आई हुई है, जो कि Uri power station Gingal post Mohra से निकल कर आई हुई है, जो कि जम्मू एंड कश्मीर से रिलेट है। तो my dear friends, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं नोटिफिकेशन नंबर और नोटिफिकेशन की डेट जो है यहाँ पर 12 मई दिखाई गई है। यहाँ पर नोटिफिकेशन में अप्रेंटिस एक्ट 1961 के तहत जितनी भी वैकेंसी निकाली गई हैं उनके बारे में हम आपको डिटेल से बताते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट के लिए 10 वैकेंसी निकल कर आई हुई हैं, प्लम्बर के लिए 2 वैकेंसी, फिटर ट्रेड के लिए 2 वैकेंसी और सेक्रेटरियल असिस्टेंट के लिए 4 वैकेंसी, जबकि कारपेंटर ट्रेड वालों कैंडिडेट्स के लिए 1 वैकेंसी निकल कर आई हुई है। तो इन सभी पोस्टों के लिए यहाँ पर आपको टेंथ प्लस टू और 2 साल की आईटीआई यानी 2 इयर्स आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए रिलेटेड ट्रेड से। अगर आप इलेक्ट्रीशियन से अप्लाई करना चाहते हैं तो इलेक्ट्रीशियन से, फिटर ट्रेड से अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो फिटर ट्रेड से आपका आईटीआई होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपने देख ही लिया है कि किन किन ट्रेडों के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकल कर आई हुई है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे पीरियड ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की। इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपकी 1 ईयर की यहाँ पर अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग रहेगी, जबकि आपको रिजर्वेशन क्राइटेरिया भी यहाँ पर मिलने वाला है कि S T, S C, O B C में अप्रेंटिसशिप एक्ट 19061 के तहत जितना भी आपको रिजर्वेशन मिलेगा ये जो है यहाँ पर वैलिड रहेगा। जबकि यहाँ पर किन किन कैंडिडेट्स को यहाँ पर आप प्रेफरेंस दिया जाएगा, वे कैंडिडेट जो प्रोजेक्ट अफेक्टेड हैं, वे कैंडिडेट जो इसी डिस्ट्रिक्ट के हैं और कैंडिडेट जो जम्मू और कश्मीर के आउट ऑफ हैं। तो इन कैंडिडेट्स को यहाँ पर अगर आप भी जम्मू कश्मीर के बाहर के हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन क्राइटेरिया की हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको क्या होगा, आईटीआई के मेरिट बेस पर आपका यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा। आपके जितने भी मार्क्स हैं आपको मेरिट के आधार पर सिलेक्शन यहाँ पर दिया जाएगा। जबकि medical fitness test competent authority government of India establishment के आधार पर आपको ज्वाइनिंग के टाइम कराया जाएगा। तो इसके अब बाद हम बात करेंगे NHPC में आपको स्टाइफंड कितना दिया जाएगा। तो यहाँ पर स्टाइफंड दिया जाएगा आपको अप्रेंटिसशिप एक्ट के तहत जितना भी स्टाइफंड दिया जाता है वो आपको यहाँ पर मिलेगा और जितनी भी फैसिलिटीज़ आपको वहाँ पर दी जाती हैं वो सारी फैसिलिटीज़ आपको यहाँ पर मिलेंगी। How to apply की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हम बता देते हैं कि अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़ लेना है। इसके बाद अपने मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी से अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर देना है। उसके बाद आपको अपनी जो आधार कार्ड और tenth marksheet, ITI marksheet, certificate, ये सब एक इस एड्रेस पर आपको स्पीड पोस्ट कर देना है, जो ये एड्रेस यहाँ पर दिया गया है। तो माय डियर फ्रेंड्स, आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको जो है हेल्पफुल रहा होगा और आपके लिए यह जानकारी अच्छी होगी। तो माय डियर फ्रेंड्स, अगर आप अभी भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार की मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वाली लेटेस्ट अपडेट हम सबसे पहले आप तक पहुँचाते हैं।